प्रक्रम या प्रोसेस के बारे में समझेंगे। ये ऐसी प्रक्रियाएँ होती हैं जो तंत्र की अवस्था में परिवर्तन लाती हैं। तो ये प्रक्रम कई प्रकार के होते हैं। जैसे सबसे पहले हम देखेंगे समतापीय प्रक्रम। समतापीय प्रक्रम का अर्थ है कि जहाँ पूरे प्रक्रिया के दौरान, यानी जब भी कोई परिवर्तन हो रहा है ए से बी की ओर, तो इस पूरे प्रक्रिया के दौरान यदि तापमान यानी डी टी शून्य है, यानी स्थिर है, तो यहाँ पर हम कहेंगे समतापीय प्रक्रम। यदि मान लीजिए यहाँ पर ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो रही है, तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया में तंत्र से ताप परिवेश की ओर चला जाएगा, और यदि ऊष्मा शोषी अभिक्रिया है तो तंत्र की ओर परिवेश से तापमान अंदर प्रवेश करेगा। तो यहाँ पर इस दोनों स्थिति में, ताप के आदान प्रदान की स्थिति में और जो ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया हो रही है, इन दोनों परिस्थितियों में हम देखेंगे कि तापमान स्थिर रहता है। तो यह समतापी प्रक्रम के उदाहरण होंगे। अब हम जानेंगे रुद्धोष्म प्रक्रम या एडियाबेटिक प्रोसेस। एडियाबेटिक प्रोसेस का अर्थ है कि जहाँ पर न तो ऊष्मा का आदान प्रदान तंत्र और परिवेश के बीच ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होगा। यहाँ पर तंत्र और परिवेश के बीच एक एडियाबेटिक वॉल लगी होती है, जहाँ पर न तो परिवेश से ऊष्मा और पदार्थ का अंदर प्रवेश होता है, न ही अंदर से बाहर की तरफ ऊष्मा का जाना होता है। तो यहाँ यदि मान लीजिए तापमान में वृद्धि होती है या तापमान में कमी होती है, तो वो डिपेंड करेगा कि उसके अंदर उसमें कौन सा प्रोसेस हो रहा है, उसके अंदर किस प्रकार की अभिक्रिया हो रही है। यदि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया में चूँकि ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो चूँकि यह ऊष्मा बाहर नहीं निकल पा रही है, तो यहाँ इस प्रोसेस में तापमान में वृद्धि हो जाएगी। और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया यदि उसके अंदर हो रही है, तो चूँकि ऊष्मा अवशोषित करने पर ही अभिक्रिया होगी, तो यहाँ पर ऊष्मा अंदर प्रवेश भी नहीं कर पाता है, तो यहाँ जो एडियाबेटिक प्रोसेस है टेम्परेचर में यहाँ पे कमी हो जाएगी। तो एडियाबेटिक प्रोसेस में तापमान में वृद्धि भी हो सकती है और तापमान में कमी भी हो सकती है। जो रुद्धोष्म प्रक्रम है, रुद्धोष्म प्रक्रम में जो ऊष्मा परिवर्तन है वो नहीं के बराबर है, शून्य है, तो उसे हम डी क्यू से शो कर सकते हैं, डी क्यू इक्वल टू शून्य। अब हम जानेंगे आइसोबारिक प्रोसेस यानी समदाबी प्रक्रम, जहां पूरे प्रक्रम के दौरान दाब स्थिर होता है, तो इसे हम डी पी इक्वल टू शून्य कह सकते हैं क्योंकि पूरे प्रक्रम में दाब स्थिर है। जैसे उदाहरण हम लेंगे कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर जल उबलने लगता है, तो यहाँ पर जो दाब है वो स्थिर है। एक स्थिर दाब पर यदि टेम्परेचर बढ़ाया भी जा रहा है तो उस जगह पर वह जो द्रव है, जैसे जल लिया जा रहा है, तो उसका जो वाष्प दाब होगा वो वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है एक निश्चित दाब पर, तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर जल उबलने लगता है।
अब हम जानेंगे सम आयतनिक प्रक्रम क्या होते हैं या आइसोकोरिक जो प्रोसेस है वह क्या होती है। आइसोकोरिक किसे कहते हैं? इसका अर्थ है कि यहाँ पर पूरे प्रक्रम के दौरान आयतन स्थिर होता है, तो डी we equal to शून्य। तो डी we equal to शून्य है, इसका अर्थ है कि पूरे प्रक्रम में आयतन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अब हम जानेंगे कि इनके जो ग्राफ हैं वो किस तरह से बनाए जा सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो एक्स अक्ष है, एक्स अक्ष पे लिया गया है आयतन, वाई अक्ष पे लिया गया है दाब। तो यहाँ यदि आयतन स्थिर है तो आयतन स्थिर है तो यहाँ पर देखिए डी we equal to शून्य, यानी सम आयतनिक प्रोसेस को दर्शा रहा है ये कर्व। इसी तरह से देखिए डी पी जो स्ट्रेट लाइन को शो कर रहा है, तो डी पी यहाँ पर स्थिर है, डी पी इक्वल टू शून्य है, स्ट्रेट लाइन को दर्शा रहा है यहाँ पे। इसी प्रकार से ये कर्व जो है डी टी इक्वल टू शून्य है, जो कि सम तापीय प्रक्रम को दर्शाता है। डी क्यू इक्वल टू शून्य जो रुद्धोष्म प्रक्रम को दर्शाता है। तो इस तरह से ग्राफ के माध्यम से हमने जाना कि जो समायतनी, समदाबी, रुद्धोष्म प्रक्रम, समतापी प्रक्रम किस प्रकार से दाब और आयतन से संबंधित है। अब हम जानेंगे कि चक्रीय प्रक्रम क्या होते हैं या साइक्लिक प्रोसेस क्या होते हैं। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि साइक्लिक या चक्र, तो यहाँ पर जो परिवर्तन होता है, जैसे ए से बी में पहुँचते हैं तो यहाँ पर एक चक्र के माध्यम से पहुँच रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए किसी भी तंत्र में जो तंत्र कई पदों से गुजरने के बाद भी, यानी ए से बी तक पहुँचे और उसके बाद फिर वापस ए तक पहुँच गए, तो अलग-अलग पद से होते हुए भी पहुँच सकते हैं, एक सिंगल स्टेप में भी पहुँच सकते हैं। ये पूरा एक चक्रीय प्रक्रम है, तो ये वापस अपने पुनः प्रारंभिक स्थिति में लौट आता है। तो ये साइक्लिक प्रोसेस का एग्जाम्पल है। यहाँ पर भी ऊष्मा जो है वो स्थिर होती है। अब हम जानेंगे उत्क्रमणीय प्रक्रम क्या होते हैं। उत्क्रमणीय प्रक्रम या रिवर्सिबल प्रोसेस। रिवर्सिबल प्रोसेस का अर्थ यह है कि ये एक आदर्श प्रक्रम होता है। प्रकृति में ऐसा हो पाना बहुत ही असंभव है कि कोई भी प्रक्रम आदर्श प्रक्रम की तरह व्यवहार करे। इसका अर्थ है कि इसमें किसी भी समय इसकी दिशा को बदला जा सकता है। किसी भी समय टेम्परेचर में, प्रेशर में सूक्ष्म रूप से परिवर्तन करके इसकी दिशा को बदल सकते हैं। ये बहुत ही धीमे गति से होती है और प्रत्येक परिस्थिति में तंत्र एवं परिवेश के मध्य एक साम्यावस्था की स्थिति उत्क्रमणीय प्रक्रम में बनी ही रहती है। इसमें अधिकतम कार्य प्राप्त करने की संभावना भी रहती है और किसी भी समय इसकी दिशा को हम बदल सकते हैं। अब हम समझेंगे इरिवर्सिबल प्रोसेस या अनुत्क्रमणीय प्रक्रम।
जो भी प्राकृतिक घटनाएँ होती हैं प्रायः वे अनुत्क्रमणीय ही होती हैं। इसका अर्थ ये है अनुत्क्रमणीय प्रक्रम का कि इसकी दिशा को हम नहीं बदल सकते हैं और ये बहुत ही तेज़ी से होने वाली अभिक्रिया है। यहाँ पे तंत्र और परिवेश के मध्य जो साम्यावस्था है वो हर समय एक समान नहीं होती है। यहाँ पर देखिए, जो तंत्र और परिवेश के मध्य जो अवस्था चर होते हैं उसमें एक निश्चित अंतर हमेशा बना रहता है। अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में जो दिशा है वो भी नहीं बदली जा सकती है। जैसे उत्क्रमणीय प्रक्रम में हम किसी भी समय टेम्परेचर प्रेशर में परिवर्तन करके उसकी दिशा को बदल सकते हैं, वैसे अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में हम उसकी दिशा को नहीं बदल सकते हैं। अनुत्क्रमणीय और उत्क्रमणीय प्रक्रम को समझने के लिए उदाहरण लेते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए कि एक गैस से भरा हुआ पात्र है जिसमें एक पिस्टन लगा हुआ है। अब इसमें देखिए कि विपरीत बल लगाया जा रहा है तो और एक होता है संचालनकारी बल, यानी जब गैस पर दबाव डाला जा रहा है पिस्टन के द्वारा तो ये और गैस के द्वारा ऊपर की तरफ पिस्टन को ढकेला भी जाएगा। तो इन दोनों के मध्य यानी विपरीत बल और जो संचालनकारी बल है, इन दोनों के मध्य बहुत ही सूक्ष्म अंतर होगा यदि हम यहाँ पर उत्क्रमणीय प्रक्रम की बात करते हैं। अनंत पदों में बना होता है ये और तंत्र और परिवेश के मध्य एक साम्यावस्था की स्थिति हमेशा बनी होती है। यदि हम इसी उदाहरण को अनुत्क्रमणीय प्रक्रम के लिए लेंगे तो यहाँ पर देखिए अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में जो विपरीत बल है और जो संचालनकारी बल है, यानी पिस्टन द्वारा तंत्र पर लगाया गया दाब और तंत्र द्वारा पिस्टन पर लगाया गया दाब, ये दोनों के मध्य जो अंतर है वो बहुत अधिक होता है। तो इनमें जब अंतर बहुत अधिक है तो इसमें हर समय तंत्र और परिवेश के मध्य साम्यावस्था स्थापित नहीं हो सकती है। तो यहाँ पर कोई भी परिवर्तन करके तंत्र और परिवेश के बीच जो साम्यावस्था है वो नष्ट की जा सकती है। तो इस प्रकार हमने जाना दोनों ही उदाहरण से कि कैसे यहाँ पर संचालनकारी बल और जो विपरीत बल है दोनों में सूक्ष्म अंतर होगा उत्क्रमणीय प्रोसेस के लिए और अनुत्क्रमणीय प्रोसेस के लिए इन दोनों बलों के मध्य जो अंतर है वो बहुत अधिक होता है। उत्क्रमणीय प्रोसेस में साम्यावस्था बनी रहेगी, जबकि अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में किसी भी समय साम्यावस्था नष्ट हो सकती है यदि उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन किया जाता है तो।
अब हम उत्क्रमणीय तथा अनुत्क्रमणीय प्रक्रमों में तुलना करते हैं। उत्क्रमणीय प्रक्रम यह प्रक्रम उत्क्रमणीय पथ का अनुसरण करता है, अर्थात अग्र दिशा में तथा विपरीत दिशा में हो सकता है। अनुत्क्रमणीय प्रक्रम केवल अग्र दिशा में ही होता है। उत्क्रमणीय प्रक्रम एक आदर्श प्रक्रम है और इसके निष्पादन में अनंत समय लगता है, जबकि अनुत्क्रमणीय प्रक्रम है और एक निश्चित समय में संपन्न कराया जा सकता है। उत्क्रमणीय प्रक्रम मंद गति से होता है, जबकि अनुत्क्रमणीय प्रक्रम तीव्र गति से होता है। उत्क्रमणीय प्रक्रम विपरीत दिशा में हो सकता है, लेकिन अनुत्क्रमणीय प्रक्रम विपरीत दिशा में नहीं होता है। उत्क्रमणीय प्रक्रम में प्रेरक बल विरोधी बल से अति सूक्ष्म परिमाण में अधिक होता है, जबकि अनुत्क्रमणीय प्रक्रम में प्रेरक बल विरोधी बल से बहुत अधिक होता है। उत्क्रमणीय प्रक्रम की प्रक्रिया के दौरान तंत्र एवं परिवेश में साम्यावस्था पाई जाती है, जबकि अनुत्क्रमणीय प्रक्रम के दौरान तंत्र एवं परिवेश में साम्य स्थापित नहीं रहता है, केवल प्रारंभ एवं अंत में ही साम्य पाया जाता है। उत्क्रमणीय प्रक्रम द्वारा प्राप्त कार्य अधिकतम होता है, जबकि अनुत्क्रमणीय प्रक्रम द्वारा प्राप्त कार्य अधिकतम नहीं होता है। उत्क्रमणीय प्रक्रम एक काल्पनिक प्रक्रम है तथा वास्तविक रूप से इसका अनुभव नहीं किया जा सकता है, जबकि अनुत्क्रमणीय प्रक्रम एक प्राकृतिक प्रक्रम है जो एक निश्चित दिशा में दी गई परिस्थितियों से संपन्न होती है।
अब हम जानेंगे कि जो ऊर्जा का परिवर्तन होता है या ऊर्जा रूपांतरण होती है उसकी कौन-कौन सी विधियाँ हैं। तो यदि हम यहाँ पे ऊर्जा रूपांतरण की विधियाँ देखें तो एक ऊष्मा के रूप में भी देख सकते हैं और कार्य के रूप में भी देख सकते हैं। तो यदि तंत्र और परिवेश के मध्य यदि बहुत अधिक ऊर्जा में तापमान में अंतर होता है तो यहाँ पर जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वो ऊष्मा के रूप में होने लगेगा। यदि दोनों के मध्य अंतर है तापमान में, दोनों के मध्य यानी परिवेश और तंत्र के मध्य, जैसा हमने उदाहरण भी लिया था कि हमने शरबत में आइस क्यूब्स डाले थे और इसी तरह से गर्म चाय के कप का उदाहरण लिया था। तंत्र और परिवेश के मध्य जो ये ऊष्मा का स्थानांतरण होता है ये तापमान में डिफरेंस के कारण होता है। तो चलिए अब हम जानेंगे कि वास्तव में यहाँ पर किस प्रकार से ऊष्मा का परिवर्तन होता है। तो यदि यहाँ पर तंत्र से परिवेश की ओर ऊष्मा जाती है। तो तंत्र से जब परिवेश की ओर ऊष्मा जाती है तो Q is less than zero, तो यहाँ पर Q negative होगी, यानी ऊष्मा का मान यहाँ पर ऋणात्मक होगा। तंत्र का तापमान यदि अधिक है तभी ऊष्मा का प्रवाह तंत्र से परिवेश की ओर होगा। और यदि दूसरी स्थिति में हम देख रहे हैं कि तंत्र का तापमान यदि कम है तो तंत्र के तापमान के कम होने के कारण परिवेश से ऊष्मा तंत्र के अंदर प्रवेश करती है, तो Q is greater than zero, तो यहाँ ऊष्मा का मान धनात्मक होता है। अब हम जानेंगे कार्य के बारे में। एक हम उदाहरण लेते हैं, एक पात्र लेते हैं जिसमें गैस भरा हुआ है। यहाँ देखिए एक सिलेंडर लिया गया है जिसमें कि गैस भरी हुई है और इसमें एक पिस्टन लगाया जा रहा है। तो यदि तंत्र का दाब अधिक है, यानी उसके अंदर भरा हुआ जो गैस है उसका दाब यदि अधिक है, तो वो पिस्टन को ऊपर की ओर ढकेलता है और वो तब तक ढकेलता रहता है जब तक कि तंत्र और परिवेश दोनों का दाब एक समान नहीं हो जाता है। दूसरी स्थिति में हम देखेंगे कि यदि मान लीजिए तंत्र का दाब कम है, तो जब तंत्र का दाब कम होगा तो पिस्टन नीचे की ओर दबाया जा रहा है और ये तब तक दबाया जाएगा पिस्टन को नीचे की तरफ जब तक कि तंत्र और परिवेश के मध्य जो दाब है वो एक समान नहीं हो जाता है। तो इस स्थिति में हम कार्य को भी देख रहे हैं कि दो अलग-अलग दाब का डिफरेंस देखा कि यदि तंत्र का दाब अधिक है तो वो पिस्टन को ऊपर की ओर ढकेलता है और तब तक ढकेलता है जब तक तंत्र और परिवेश के मध्य का दाब एक समान नहीं हो जाता है। इसी तरह से तंत्र का दाब यदि कम है तो वो पिस्टन तंत्र पर डाला जाता है दबाव, यानी अंदर की ओर उसको ढकेला जाता है और तब तक ढकेला जाता है जब तक कि तंत्र और परिवेश का दाब एक समान नहीं हो जाता है। तो यहाँ तंत्र द्वारा भी कार्य हो रहा है और तंत्र पर भी कार्य हो रहा है। तो तंत्र द्वारा जब कार्य किया जाएगा तो उसे माइनस से शो करते हैं, यानी तंत्र द्वारा कार्य करने पर W बराबर होगा निगेटिव और तंत्र पर यदि कार्य होता है तो W बराबर पॉजिटिव होगा। अब हम जानेंगे कुछ ऊष्मागतिक गुणों के बारे में। ऊष्मागतिक गुण में सबसे पहले हम देखेंगे विस्तीर्ण गुण और दूसरा है गहन गुण। तो जो विस्तीर्ण गुण है इसे हम एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी भी कहते हैं और बाह्य गुण भी कहते हैं। तो किसी भी तंत्र में उपस्थित ऐसे गुण जो कि उस तंत्र में उपस्थित जो भी पदार्थ है उसकी मात्रा पर निर्भर करता है, उस पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है।
अब हम ये जानेंगे कि कौन-कौन से उदाहरण हैं जो कि विस्तीर्ण गुण से संबंधित है। सबसे पहले है द्रव्यमान, आयतन, ऊर्जा, कार्य, ऊष्मा धारिता। तो ये तो है कुछ विस्तीर्ण गुण। अब हम ये जानेंगे कि कुछ आंतरिक गुण, गहन गुण या इंटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होते हैं। तो किसी भी तंत्र के ऐसे गुण जो कि पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करते हैं, पदार्थ की मात्रा से वो स्वतंत्र होते हैं, उस पर निर्भर नहीं करते हैं। तो इसके कुछ उदाहरण देखिए, जैसे टेम्परेचर है, प्रेशर, श्यानता, पृष्ठ तनाव, हिमांक, क्वथनांक, मोलर ऊष्माधारिता। ये सब उदाहरण हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टी या फिर गहन गुण के। अब हम दोनों गुणों को समझने के लिए कुछ उदाहरण ले लेते हैं। यदि हम यहाँ विस्तीर्ण गुण को समझने का प्रयास करेंगे तो यहाँ दो पात्र लिया गया है, जिसमें एक में 200 ml जल है और दूसरे में 100 ml जल है। तो चूंकि यहाँ पर देखकर ही समझ में आ रहा है कि 200 ml जल का जो आयतन होगा वह 100 ml जल के आयतन से अधिक होगा, ये स्पष्ट हो रहा है। दूसरा उदाहरण हम लेते हैं जो आंतरिक गुण के या इंटेंसिव प्रॉपर्टी के लिए। यदि हम जल को किसी भी पात्र में लें, 200 ml जल लें या 100 ml जल लें, लेकिन उसका जो क्वथनांक है वो निश्चित ही होगा, क्योंकि जल 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही उबलता है। तो ये इसके इंटेंसिव प्रॉपर्टी होते हैं जो पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, और जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होते हैं वो पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करते हैं।